जय हिंद। सबसे पहले तो आप सभी को स्वतंत्रता दिवस के हार्दिक शुभकामनाएं। Happy independence day. भगवान से यही प्रार्थना करते हैं कि इस स्वतंत्रता दिवस पर आप सभी अपने लक्ष्य को पाने में कामयाब हों। देखिएगा, हमने आपका BRO GREF का जो SKT का स्पेशल बैच है वो आपका स्टार्ट किया हुआ है और इस बैच को लेकर बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके डेमो के लिए रिक्वेस्ट आ रही थी। तो वैसे तो हमने पहले आपको डेमो प्रोवाइड किया था इस बैच का, लेकिन फिर से एक और डेमो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं और ये आपका लास्ट एंड फाइनल डेमो होने वाला है। वैसे देखिएगा, आपकी BRO GREF में आपकी जितनी भी भर्ती निकली हैं, जितनी पोस्ट पे आपकी भर्ती निकली है, वहाँ पर हमने आपकी तीन पोस्ट के लिए आपका बैच स्टार्ट किया था। एक आपका मैसन के पोस्ट के लिए, दूसरा आपका डीईएस के पोस्ट के लिए और तीसरा आपका SKT के पोस्ट के लिए। तो आपका जो मैसन का और आपका जो डीईएस का बैच है उन सभी की सीट आपकी फुल हो चुकी है, इनमें कोई भी न्यू एडमिशन आपका नहीं होने वाला है। तो जो कैंडिडेट ऐसे बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो एडमिशन नहीं ले पाए हैं तो उनसे हम माफ़ी मांगना चाहेंगे। इसके अलावा आपका जो SKT का बैच है आज 15 अगस्त को देखिएगा, ओनली आपकी सिक्सटी नाइन उनहत्तर सीट बाकी हैं। उनहत्तर सीट आपका एडमिशन होने के बाद जो SKT का बैच, इसमें कोई आपका न्यू एडमिशन नहीं होने वाला है। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो एडमिशन ले सकते हैं। आज हमारी इस बैच की क्लास नंबर सात सेवन क्लास होने वाली है और आप अगर बैच ज्वाइन करते हैं तो पीछे के जितने भी आपकी क्लासेज हैं आपके नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। चलिएगा एक बार आपको आपका जो बैच हमने स्टार्ट किया हुआ है उसका एक छोटा सा आपका रिव्यू देते हैं। तो देखिएगा, आपका जो बैच रहने वाला है इस बैच में हम आपको डेली क्लास प्रोवाइड कराएंगे, यानी कि एक भी दिन कोई भी सैटरडे संडे आपका ऑफ नहीं होगा, आपकी डेली क्लास होने वाली है। और जो भी क्लास आपकी होती है उसके नोट्स आपको हर एक क्लास के साथ प्रोवाइड किए जाएंगे, आपको कहीं से भी या फिर खुद से नोट्स आपको बनाने की जरूरत नहीं होगी। इसके अलावा इस बैच में आपको टेस्ट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर किसी भी चीज़ को लेकर आपका डाउट रह जाता है तो स्पेशल डाउट सेशन भी यहाँ पर आपको दिए जाएंगे। यहाँ पर इस बैच में आपको सबसे पहले थ्योरी कंप्लीट करवाई जाएगी हर एक टॉपिक की, और उसके साथ फिर आपको क्वेश्चन करवाए जाएंगे, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आपको कंप्लीट करवाए जाएंगे। इस बैच में हम जैसे कि आपको पता कि 19 सितंबर को आपका जो SKT का पोस्ट है उसका एग्जाम होने वाला है, तो एग्जाम डेट से पहले हम आपका कंप्लीट सिलेबस करवाएंगे और सिलेबस कंप्लीट करवाने के साथ साथ हम आपका जो रिवीजन इस बैच में वो भी करवाने वाले हैं। इसके अलावा हमने आपको पहले भी डेमो दिया था इस बैच का, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्हें डेमो देख लिया है और अगर जिन्होंने नहीं डेमो देखा तो एक डेमो और हम आपके लिए प्रोवाइड करवा रहे हैं। यहाँ पर इस बैच में आप ज्वाइन कर लेते तो ज्वाइन करने के बाद आपको कोई भी आपको अदर बुक्स की जरूरत आपको नहीं होगी। और जो भी यहाँ पर हम आपका कंटेंट करवाने वाले हैं बिल्कुल जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक है, बेसिक टू एडवांस करवाने वाले हैं। और जो भी आपका कंटेंट रहने वाला है आपका बाइलिंगुअल रहेगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको हर एक चीज़ प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये कुछ आपके फीचर्स हैं इस बैच के जो कि आपको देखने को मिलने वाले हैं।
बात करके आपको बैच ज्वाइन किस प्रकार से करना है तो देखिएगा इस बैच की आपकी जो फीस रहने वाली है ट्रिपल नाइन नौ सौ निन्यानवे रुपये रहने वाली है। और अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको व्हाट्सअप करना होगा eight nine three zero six three eight five two six, इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है कि आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको जो है बैच ज्वाइन करवा दिया जाएगा। तो ये कुछ आपकी प्रोसेस होने वाली है बैच को ज्वाइन करने की। तो देखिएगा अगर आप अभी बैच ज्वाइन करते हैं, जब कभी भी आप बैच ज्वाइन करते हैं तो पीछे के जो भी आपके क्लासेज हैं, जो भी आपके नोट्स हैं, आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने अभी तक पीछे का आपकी जो भी क्लासेज हुई हैं वहाँ पर हमने आपका जो स्टोर कीपर का बेसिक टू एडवांस आपका इंट्रोडक्शन है वो आपको प्रोवाइड करा दिया है। इसके साथ ही जो नोटिफिकेशन आपका सिलेबस दिया हुआ है उस सिलेबस में हमने देखिएगा जो आपका सबसे पहला टॉपिक है अकाउंटिंग ऑफ स्टोर, वो हमने कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद receipt inspection and preservation of store number दो टॉपिक वो हमने कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद नंबर तीन पे जो टॉपिक आपका storage and precautions of store including fire protection and fighting, ये तीनों टॉपिक हमने यहाँ पर इस बैच में कंप्लीट कर ली है अभी तक के क्लासेज में। तो आज जो हमारी क्लास होने वाली है उसमें हम कौन सा टॉपिक आपका स्टार्ट करने वाले हैं, वो है आपका Stock verification of store. तो ये टॉपिक हम आपका स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिएगा क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा आज की हमारी क्लास नंबर सात में कौन सा टॉपिक है, Stock verification of store, जिसका मतलब होता है भंडार का स्टॉक सत्यापन। ये क्या होता है देखिएगा कि आपका जो स्टोर वेरिफिकेशन होता है या फिर जो स्टॉक वेरिफिकेशन होता है वो आपका क्या होता है। Stock verification is a done by actual counting, weighting and measuring of items in stock which is necessary to support stock value as per ledger balance. यानी कि जो आपका स्टॉक वेरिफिकेशन होता है इसको हिंदी में हम कहते हैं मोल स्टॉक का सत्यापन। यानी कि जो भी माल आपका स्टॉक के अंदर रखा हुआ है, जो आपके स्टोर है, आपको जो दुकान है, आपका जो गोदाम है, उसके अंदर जितना भी सामान आपका रखा हुआ है उसकी वेरिफिकेशन करना क्या कहलाता है, स्टॉक वेरिफिकेशन कहलाता है। अब इसके अंदर हम कौन कौन से मेथड अपनाते हैं देखिएगा कि माल स्टॉक का सत्यापन करना, माल के स्टॉक की वास्तविक गणना करना यानी कि उसको गिनती करना, उसकी गणना करना, उसका भार यानी कि उसका वेट मापना और उसका मापन करना यानी कि उसको मेजर करना, जो भी आइटम आपके रखे हुए हैं उनकी गिनती करना, उनके भार को मापना और उनका मेजर करना, ये सभी किसके अंदर आते हैं, आपके स्टॉक वेरिफिकेशन के अंदर आते हैं। और ये हम किसके अनुसार करते हैं, जो खाता बही के अनुसार माल के मूल्य को बनाए रखने के लिए जरूरी होता है। यानी कि जो भी आपका लेजर होता है, अब ये लेजर बैलेंस क्या होता है हमने पीछे के क्लास में आपको कंप्लीट करवा दिया, तो मेक श्योर कि आपने पीछे के जो भी हमने आपको चीज़ें करवाई हैं वो आपको बिल्कुल पक्की होंगी। तो जो भी आपकी चीज़ें हैं लेजर बैलेंस में उन सभी के अनुसार आपको देखना कि यानी कि मान लीजिए आपका जो लेजर है उसमें आपने जो भी चीज़ें रखी हुई हैं, आपने जो भी चीज़ें ऐड की हुई हैं, रिकॉर्ड की हुई हैं, तो उन सभी के अनुसार आपके स्टॉक में जो भी सामान है वो आपका आपके रिकॉर्ड के अनुसार होना चाहिए। ये हम किसके थ्रू करते हैं, आपका स्टॉक वेरिफिकेशन के थ्रू हम चीज़ें कंप्लीट करते हैं।
तो देखिएगा स्टॉक वेरिफिकेशन में जो तीन चीज़ें आपकी मेन होती हैं जो हम करने वाले होते हैं वो क्या होती हैं। सबसे पहले आपका जो भी आइटम है उसकी काउंटिंग करना, नंबर दो उसका वेटिंग करना और नंबर तीन उसकी मेजरिंग करना। कहने का मतलब ये है कि जो आइटम आपका रखा हुआ है, फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि आपकी जो दुकान है आपकी बुक शॉप रहने वाली है, किताब की दुकान आपकी रहने वाली है। तो जब आप अपना स्टॉक वेरिफिकेशन करते हैं तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, बुक्स की आप काउंटिंग करेंगे कि आपकी जो स्टॉक में बुक्स रखी हुई हैं वो आपकी कितनी हैं, क्योंकि बुक्स को हम माप नहीं सकते हैं, उनका वेट नहीं कर सकते हैं, उनको हम केवल काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आपकी किराने की दुकान है, तो किराने की दुकान में आपका जो स्टॉक के अंदर सामान रखा हुआ है, एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं शुगर ले लेते हैं, चीनी ले लेते हैं। तो जब आप अपने स्टॉक का वेरिफिकेशन करते हैं तो वहाँ पर आप ये चीज़ देखेंगे कि आपकी दुकान में अपनी सेल होने के बाद जो भी चीज़ आपकी दुकान में बची है, जो चीनी आपकी बची है, उसका आप वेट करेंगे, उसका भार करेंगे और ये देखेंगे कि आपका जो रिकॉर्ड में आपकी चीनी थी उसको बेचने के बाद, उसको खरीदने के बाद अभी कितनी अवेलेबल है, वो आप किसके हिसाब से करने वाले हैं, उसके वेट के हिसाब से आप करने वाले हैं। तो ये सब चीज़ें आपकी होती हैं स्टॉक वेरिफिकेशन में। अब है हमारे पास है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ स्टॉक वेरिफिकेशन, यानी कि आप जो स्टॉक वेरिफिकेशन करते हैं, जो स्टॉक सत्यापन करते हैं, उसके उद्देश्य क्या है, यानी कि आपको क्यों जो स्टॉक वेरिफिकेशन है वो करना चाहिए। तो देखिएगा, popular method of stock verification is physical stock verification, यानी कि जो स्टॉक वेरिफिकेशन के लिए सबसे पॉपुलर विधि है, जो सबसे पॉपुलर मेथड है, वो कौन सा है आपका फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन। अब स्टॉक वेरिफिकेशन क्या होता है हमने आपको बता दिया। अब स्टॉक वेरिफिकेशन के लिए जो सबसे एक आपकी पॉपुलर विधि होती है, एक जो मेथड होता है वो कौन सा होता है आपका फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता है। तो ये फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन क्या होता है वो आपको बताते हैं। तो देखिएगा फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन क्या होता है। Physical stock verification involves actual counting, measuring and weighting of all item in stock, यानी कि जो आपका भौतिक स्टॉक सत्यापन होता है, जो फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता है, उसमें स्टॉक में सभी वस्तुओं के वास्तविक गणना, मापना और वजन शामिल है। यानी कि आपके स्टोर के अंदर, जैसे हमने आपको पहले क्या एग्जांपल दिया था कि आपकी बुक शॉप है, आपकी किताब की दुकान है, तो किताब में जब आप उन किताबों को काउंट करते हैं, उनकी गिनती करते हैं, तो वो क्या होता है आपका फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता है। इसके अलावा एक और एग्जांपल हमने आपको दिया था कि आपकी दुकान में आप जो चीनी की जो आपकी वेटिंग करते हैं, उसका वजन मापते हैं, तो वो भी आपका क्या होता है, फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता है। कहने का मतलब ये है कि आप अपने स्टोर में जो भी वेरिफिकेशन करते हैं और अगर वो आपका फिजिकल होता है, जिसको आप टच कर सकते हैं, जिसको आप वास्तविक रूप से उसको वेट कर सकते हैं, उसको काउंट कर सकते हैं, उसको मेजर कर सकते हैं, वो सब किसके अंदर काउंट होगा, आपका फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन के अंदर काउंट होता है। तो ये तो हमारी बात होगी कि फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता क्या है, हम किस प्रकार से करते हैं। अब आपको ये देखना कि जो फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन होता है वो आपका इंपॉर्टेंट क्यों है। Physical stock verification is a necessary for the following reason, यानी कि जो भौतिक स्टॉक सत्यापन है, जो फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन है, वो आपका निम्नलिखित कारणों के लिए आवश्यक है। सबसे पहला कारण देखिए, नंबर एक, To support the value of stock shown in the balance sheet through physical verification, यानी कि बैलेंस शीट में आपकी जो भौतिक सत्यापन है उसके माध्यम से दिखाए गए स्टॉक के मूल्य का समर्थन प्रदान करना। अब यहाँ पर एक आपकी नई चीज आई है, वो आपकी क्या आई है, आपकी बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट क्या होती है वो देखिएगा सबसे पहले। तो देखिएगा बैलेंस शीट जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, आपका तुलन पत्र भी बोल सकते हैं। मेनली हम इसके लिए जो टर्म यूज करते हैं वो आपका बैलेंस शीट ही होता है। तो बैलेंस शीट क्या है, a written statement showing the amount of money and property that a company has and how much has been received and paid out. यानी कि किसी संस्था की संपत्ति और आय व्यय संबंधी ब्यौरों का जो पक्का चिट्ठा होता है वो क्या कहलाता है, आपका बैलेंस शीट कहलाता है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए आपकी कोई भी कंपनी है तो उस कंपनी की आपकी प्रॉपर्टी कितनी है, उसकी संपत्ति कितनी है, वो एक पक्का चिट्ठा होना, उसको एक कागज़ पर लिखित रूप में होना। इसके अलावा उस कंपनी की आपकी जो आय है, जो व्यय है, यानी कि कितना माल उस कंपनी के अंदर आता है, कितना माल उस कंपनी से बाहर जाता है, और माल के अंदर आने के बाद उसके बाहर जाने के बाद आपकी जो कंपनी की प्रॉपर्टी बचती है, जो एसेट्स आपकी बचती है वो कितनी है, इन सभी का एक पक्का चिट्ठा होना, यानी कि एक बिल्कुल पक्का रिकॉर्ड होना, वो किसमें काउंट होता है, आपका जो बैलेंस शीट होती है उसमें आपका काउंट किया जाता है। तो बैलेंस शीट क्या होती है, किसी भी कंपनी की संपत्ति का रिकॉर्ड होना, उसके आय का, उसके व्यय का, यानी कि किसी भी चीज़ का अंदर आना, उसका बाहर जाना, और उन सब के बाद आपकी जो कंपनी की प्रॉपर्टी रहती है उन सभी का रिकॉर्ड रखना क्या कहलाता है, आपका बैलेंस शीट कहलाता है। तो हमारा जो फिजिकल Stock verification होता है वो यहाँ पर हमें किसमें मदद करता है, आपका जो बैलेंस शीट होता है उसको मैनेज करने में मदद करता है। क्योंकि जो आपका फिजिकल Stock verification होता है उसके माध्यम से हम क्या करते हैं, आपकी जो बैलेंस शीट है वो हम चेक करते हैं। और बैलेंस शीट को चेक करने में हम किसकी मदद लेते हैं, आपको स्टॉक में जो भी आइटम रखा हुआ है उसकी मदद लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि आपकी बैलेंस शीट में जो भी आइटम आपका रखा हुआ है, जो भी आइटम आपका रिकॉर्ड है कि आपकी स्टॉक के अंदर कितना माल आया है, कितना माल आपके स्टॉक के बाहर गया है, और इन सब के बाद अभी आपके स्टॉक में कितना सामान बचा हुआ है, और इन सबको मिलाकर आपके जो स्टॉक में आपकी जो संपत्ति बचती है, जो प्रॉपर्टी आपकी बचती है, जो इनकम आपकी होती है या फिर प्रॉफिट होता है, आपका लॉस होता है, आपका लाभ होता है, हानि होती है, इन सभी को मैनेज करने में, इन सभी को ध्यान देखने में, इनका इंस्पेक्शन करने में हमें किसकी मदद मिलती है, बैलेंस शीट को चेक करने में जो फिजिकल Stock verification होता है इसकी मदद हमें मिलती है। उसके बाद देखिएगा जो आपका फिजिकल Stock verification होता है उसके क्या आपके और लाभ होते हैं वो देखिए। नंबर दो पे है हमारे पास है to verify the accuracy of a stock record, यानी कि स्टॉक रिकॉर्ड की सटीकता को सत्यापित करने के लिए। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए आपकी स्टॉक में जो भी आइटम आपका रखा हुआ है, जो भी आपकी यूनिट है या फिर जितना भी सामान आपकी दुकान के अंदर रखा हुआ है, वो आपका रिकॉर्ड है किसके अंदर, आपकी बैलेंस शीट के अंदर या फिर आपका लेजर के अंदर या फिर आपने उस चीज़ को रिकॉर्ड किया हुआ है, आपका उसके पास से एक रिकॉर्ड है कि आपकी दुकान में इतना सामान यहाँ पर रखा हुआ है। तो मान लीजिए आपकी दुकान में हम मान लेते हैं दस बुक आपकी ऐसी हैं जो कि आपने रिकॉर्ड करके रखी हुई कि आपकी दुकान में दस बुक्स हैं, लेकिन जब आप उनका फिजिकल Stock verification करते हैं, यानी कि आप बुक को काउंट करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि आपकी जो बुक्स हैं वो आपकी कम हो जाती हैं, आपकी ज़्यादा हो जाती हैं। तो वहाँ पर इन सब चीज़ का हमें किससे पता चलेगा, जो फिजिकल Stock verification होता है उससे हमें पता चल जाएगा कि आपकी दुकान में आइटम कितना गया है दुकान के बाहर, कितना दुकान के अंदर आया है, अभी दुकान के अंदर कितना बचा है। तो ये सब चीज़ें आपकी रिकॉर्ड होती हैं और रिकॉर्ड को हम वेरीफाई किससे करते हैं, फिजिकल Stock verification से करते हैं। तो ये सब चीज़ें हमें मदद करती हैं फिजिकल Stock verification में। उसके बाद है disclose the possibility of a fraud, theft और लॉस और डेटरियोरेशन, यानी कि आपकी जो धोखाधड़ी की, जो चोरी की या फिर नुकसान या फिर गिरावट की जो संभावना होती है उसका खुलासा हो जाता है, उसका हमें पता चल जाता है। किससे पता चलता है, फिजिकल Stock verification से। अब मान लीजिए आप दुकान के क्या हैं, मालिक हैं। दुकान के मालिक होने के साथ आपने क्या किया कि दुकान में आपने काम करने के लिए किसी एक व्यक्ति को रखा है उसके अकाउंट के तौर पर, असिस्टेंट के तौर पर। तो अब क्या होता है कि आपका जो भी दुकान में काम करने वाला व्यक्ति होता है वो आपके साथ धोखाधड़ी करता है। जो आइटम आपको दुकान के अंदर आता है, जो आइटम दुकान के बाहर जाता है, जो दुकान के अंदर आइटम आपका रखा हुआ है वो आपके रिकॉर्ड के साथ मिलान नहीं करता है। जो व्यक्ति आपकी दुकान के अंदर आपने रखा हुआ है काम करने के लिए वो आपके साथ धोखाधड़ी करता है। तो अगर वो आपके साथ धोखाधड़ी करता है तो किससे पता चलेगा आपको, फिजिकल Stock verification से। आप चेक करेंगे कि आपने दुकान में जो माल है वो कितना मंगवाया था, अभी तक दुकान में कितना माल रखा हुआ है, तो आपने कितना माल दुकान में मंगवाया था, कितना माल दुकान के अंदर रखा हुआ है, तो इससे आपको ये पता चलेगा कि आपकी दुकान से जो बाहर जो सामान गया, जो बिका है वो कितना बिका है। और अगर वो सही पाया जाता है तो आपकी धोखाधड़ी कोई संभावना नहीं बनती है। इसके अलावा अगर आपके साथ धोखाधड़ी होती है तो किससे पता चल सकती है, आपकी फिजिकल Stock verification से पता चल सकती है। इसके अलावा मान लीजिए आपकी दुकान में चोरी हो जाती है, वो तो वो चोरी किससे पता चलेगी, जब आप चोरी होती है तो आपको पता नहीं चलता कि आपकी दुकान में चोरी हुई है, लेकिन जब आप अपना रिकॉर्ड चेक करेंगे, अपने आइटम को चेक करेंगे, तो वहां पर आपको पता चल जाएगा कि आपकी दुकान में चोरी हो चुकी है। इसके अलावा देखिएगा यहाँ पर है कि आपको कोई नुकसान होता है, कोई गिरावट होती है। मान लीजिए आपके दुकान में कोई आइटम ऐसा है जो कि अभी मार्केट में उसकी डिमांड नहीं है, ठीक है, लेकिन आपके पास वो आइटम ज़्यादा रखा हुआ है, तो वहाँ पर उससे आपको क्या पता चलेगा कि आइटम जो आपकी दुकान में अभी रखा हुआ है उसकी वैल्यू मार्केट में नहीं है। तो उस हिसाब से आप जो आइटम उसको आप बाहर करेंगे या फिर उसको किस प्रकार से मैनेज करेंगे, ये सब चीज़ आपको पता चलती है फिजिकल Stock verification से। या फिर मान लीजिए कोई ऐसी चीज़ है जो ऐसा आइटम है आपकी दुकान के अंदर बहुत ही कम मात्रा में है, लेकिन मार्केट में उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो वहां पर आपको इस मदद मिल जाती है फिजिकल Stock verification से। आपको जो कितना माल है दुकान के अंदर आपको लाना है, कितना माल दुकान के आपको बाहर भेजना है। तो यानी कि जो धोखाधड़ी होती है, जो चोरी होती है, जो नुकसान होता है, जो गिरावट होता है आपका, इन सभी चीज़ों का आपको मैनेज करने में मदद मिल जाती है फिजिकल Stock verification से।
उसके बाद देखिएगा नंबर चार पे हमारे पास है to reveal the weakness of the system if any whether the stock is in safe custody. कहने का मतलब ये है कि प्रणाली की कमजोरी प्रकट करने के लिए यदि कोई हो तो, यानी कि स्टॉक सुरक्षित हिरासत में है। अब इस बात को समझिएगा कि आप जब अपना फिजिकल Stock verification करते हैं तो वहां पर आपको यह पता चल जाता कि जब आपने जो चीज़ मंगवाई है वो चीज़ आपने ऐसी कौन सी मंगवाई है जो कि आपके स्टॉक के हिसाब से आपके कम थी, आपकी ज़्यादा थी, या फिर आपकी स्टॉक के अंदर कोई ऐसा आइटम है जो कि ख़राब हो जाता है, जो कि आपने ध्यान नहीं दिया था और वो आपका बिक्री में नहीं आता है। तो वहाँ पर आपको जब अपना Stock verification करते हैं तो उससे आपको ये पता चलेगा कि आपने जो स्टॉक के अंदर सामान रखा हुआ है वो कौन सा ऐसा सामान है जो कि आपकी डिमांड के हिसाब से नहीं है, या फिर आपने उसकी देखभाल नहीं की, रिकॉर्ड में बिल्कुल सही है, जो आइटम आपने स्टॉक के अंदर रखा हुआ है वही आपका आइटम दुकान के अंदर है जो कि आपका रिकॉर्ड है। तो वहाँ पर आपको ये पता चल सकता है कि जो आइटम आपको रखना है वो आपको कहाँ पर रखना है, कितनी देर तक उसको रखना है, किस टाइम उसको आपको बिक्री के लिए उपलब्ध करवाना है, किस टाइम उसको स्टॉक में मंगवाना है, उसको परचेस करना, उसको सेल करना है। यानी कि आपकी जो स्टॉक की कमजोरी होती है उसको प्रकट कर सकता है और आपको मदद करता है कि उसको कमी को आपको दूर करने में। तो कौन करता है ये सब? आपका जो फिजिकल Stock verification होता है, इससे आपको मदद मिलती है। अब हम पढ़ने वाले हैं मेथड्स ऑफ Stock verification, यानी कि स्टॉक सत्यापन के तरीके क्या होते हैं। कि अभी तक हमने ये पढ़ा Stock verification क्या होता है, Stock verification किस प्रकार से कर सकते हैं, Stock verification के लाभ क्या होते हैं। लेकिन अब हम पढ़ने वाले हैं कि जो Stock verification उसके मेथड क्या होते हैं, यानी कि किस प्रकार से आप जो Stock verification है उसको अप्लाई कर सकते हैं किसी भी जगह पे। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास है नंबर एक पे पीरियोडिक Stock verification, जिसको हम आपका एनुअल Stock verification भी कहते हैं। हिंदी में इसका मतलब होता है आवधिक स्टॉक सत्यापन। अब ये क्या होता है डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा जो आपका सेकंड मेथड होता है Stock verification का, वो आपका होता है परपेचुअल Stock verification और कंटिन्यूस Stock verification, यानी कि सतत स्टॉक सत्यापन आपका नंबर दो पे होता है। ये भी क्या होता है हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर अभी तक आपने मेथड ऑफ Stock verification सुने हैं तो आपने केवल दो ही सुने होंगे, वो कौन कौन से हैं? पीरियोडिक Stock verification और आपका परपेचुअल Stock verification. लेकिन आपका एक और Stock verification होता है जो कि आपका बहुत ही ज़्यादा कम आपका पॉपुलर है, लेकिन उसको भी हम डिस्कस करेंगे। वो कौन सा होता है आपका ब्लाइंड Stock verification, जिसको हम ब्लाइंड Stock verification बोलते हैं, तो अंधा स्टॉक सत्यापन आपको बोल सकते हैं। तो ये सब आपके तीनों क्या होते हैं, किस प्रकार से इनको यूज करते हैं, कहाँ पर ये अप्लाई करते हैं, चलिए बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास है पीरियोडिक और एनुअल स्टॉक्स वेरिफिकेशन, यानी कि आवधिक स्टॉक सत्यापन। अब ये क्या होता है देखिए, annual stock verification is also known as periodical stock verification. Under this method the whole of the stock is verified at the end of a given period which in normal circumstance is the close of the financial year. यानी कि पीरियोडिक Stock verification क्या होता है, जो आपका एनुअल Stock verification होता है, जो कि आपका एनुअल यानी कि एक वार्षिक जो होता है उसको हम क्या कह सकते हैं, आपका पीरियोडिक Stock verification, आवधिक Stock verification भी कह सकते हैं। इस पद्धति के अंतर्गत किसी दिए हुए अवधि के अंत में पूरे स्टॉक का सत्यापन किया जाता है, जो कि सामान्य परिस्थितियों में वित्तीय वर्ष की समाप्ति होती है। अब यहाँ से एक चीज़ और निकल के आई है, वो होता है आपका फाइनेंशियल ईयर, यानी कि वित्तीय वर्ष क्या होता है सबसे पहले ये देखिएगा। तो देखिएगा जो आपका फाइनेंशियल ईयर होता है, जो वित्तीय वर्ष होता है वो आपका देखिए। So what is financial year? Financial year, it begins on April 1st of each calendar year and ends on March 31 of the next calendar year. यानी कि आपका जो वित्तीय वर्ष होता है, जो फाइनेंशियल ईयर होता है, यह प्रत्येक कैलेंडर वर्ष के 1 अप्रैल को शुरू होता है और अगले कैलेंडर की जो आपकी 31 मार्च है उसको आपका समाप्त हो जाता है। यानी कि कहने का मतलब ये कि अभी आपका कौन सा है, साल 2021 आपका चल रहा है, आज आपका 15 अगस्त है। तो यहाँ पे देखिए साल 2021 में आपका जो फाइनेंशियल ईयर है वो कौन सा रहने वाला है, वो आपका 1 अप्रैल से स्टार्ट हुआ है, यानी कि 1 अप्रैल 2021 से स्टार्ट हुआ है और ख़त्म कब होगा आपका 31 मार्च 2022 को आपका जो इस साल वाला फाइनेंशियल ईयर है वो आपका खत्म होने वाला है। तो यहाँ पर हम कौन सा फाइनेंशियल ईयर कहेंगे, इसको फाइनेंशियल ईयर 2021 से 2022 इसको हम कहने वाले हैं। तो अब देखिए आपका जो पीरियडिक Stock verification होता है, जो एनुअल Stock verification होता है, वो आपका क्या होता है। तो आपका जो एनुअल या फिर पीरियडिक Stock verification होता है उसमें हम क्या करते हैं कि किसी भी दी हुई अवधि के दौरान आपका जो स्टॉक उसको सत्यापन करते हैं। यानी कि मान लीजिए आपने एक टाइम सेट किया हुआ है एनुअल, तो हम जो मेनली करते हैं वो आपका वार्षिक करते हैं, यानी कि साल में आपका एक बार करते हैं, और वो आपके साल कौन से काउंट होती है, यानी कि हम 31 मार्च को जब हमारी जो फाइनेंशियल ईयर है आपकी खत्म हो जाती है उसके बाद हम अपना जो एनुअल Stock verification है वो करते हैं। इसके अलावा पीरियडिक हम क्या करते हैं, पीरियडिक में हम आपकी अवधि रख देते हैं 6 महीने की या फिर आपकी 1 साल की। तो उसके दौरान ही 6 महीने के अंदर या फिर 1 साल के अंदर, यानी कि एनुअली या फिर पीरियडिकली जो आपने सेट किया हुआ है उसके बाद जो वेरिफिकेशन आप करेंगे उसमें आप ये चीज़ें देखेंगे कि पूरे एक साल के दौरान आपके स्टॉक के अंदर कितनी चीज़ें आई हैं, आपके स्टॉक के बाहर कितनी चीज़ें गई हैं, आपने कितनी चीज़ें खरीदी हैं, आपने कितनी चीज़ें बेची हैं, आपको लाभ कितना हुआ है, आपको हानि कितनी हुई है, दुकान के अंदर जो भी आपने सामान बेचा है, खरीदा है, उसके आने जाने के बाद आपके स्टॉक में फिलहाल में अभी कितना सामान बचा हुआ है, और वो ये सब डाटा क्या आपका जो रिकॉर्ड आपने रखा हुआ है आइटम का उसके साथ आपका मिलान करता है या फिर नहीं करता है। तो ये सब चीज़ें हम वेरीफाई करते हैं, किसके हिसाब से करते हैं, पूरे एक साल का या फिर पूरे पीरियड का जो आपने सेट किया हुआ है वो हम करते हैं पीरियडिक और एनुअल Stock verification के मेथड से करते हैं। तो आपका जो एनुअल या फिर पीरियोडिक Stock verification होता है वो इंपॉर्टेंट क्यों होता है, देखिएगा, this is required because the stock is to be included in the balance sheet. Usually the stock verification is spread over a number of days and then the operation of the store house is suspended for the period in which the verification work remain in progress.
यानी कि यह आवश्यक है क्योंकि स्टॉक को बैलेंस शीट में शामिल किया जाना है। सामान्यतः स्टॉक का जो सत्यापन होता है कई दिनों तक किया जाता है और उसके बाद भंडार गृह का प्रचालन उस अवधि के लिए निलंबित कर दिया जाता है जिसमें सत्यापन कार्य प्रगति पर बना रहता है। तो देखिएगा आपका जो एनुअल स्टॉक VERIFICATION होता है वो इंपॉर्टेंट क्यों होता है, क्योंकि आपको ये मिलान करना होता है कि आपकी बैलेंस शीट के अंदर आपकी जो बैलेंस शीट है उसमें जो भी सामान आपने रिकॉर्ड किया हुआ है, क्या पूरे साल में जो सामान आपका आया है गया है वो आपका रिकॉर्ड से मिलान करता है या फिर नहीं करता है। तो इसीलिए आप जो एनुअल स्टॉक VERIFICATION है उसको करना आपका इंपॉर्टेंट होता है। अब आपका जो एनुअल स्टॉक VERIFICATION होता है पूरे एक साल का जो डाटा है आपको चेक करना होता है, तो ऐसा नहीं है कि आपका एकदम से आपका वेरीफाई हो जाता है, इसमें कई दिनों तक आपका जो स्टॉक VERIFICATION है आपका चलता है। और यहाँ पर आपको एक चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है नोट करनी होती है कि एनुअल स्टॉक VERIFICATION में आपका सामान अंदर आना, आपका सामान का बाहर जाना, आपका प्रॉफिट होना, आपका लॉस होना, आपके स्टॉक में जो भी आइटम है, जो भी यूनिट है आपके बच जाती हैं वो आपकी खत्म हो जाती है कब, आपकी 31 मार्च को। यानी कि जब आपका जो फाइनेंशियल ईयर है आपका खत्म हो जाता है तो उस साल के दौरान, उस वित्तीय वर्ष के दौरान आपने जो भी आइटम का रिकॉर्ड रखा हुआ था उसके बाद जो आइटम आपका बच जाता है उसमें आपका जो भी आइटम है, जो भी रिकॉर्ड आपका खत्म हो जाता है। उसके बाद फिर से आपका जो नया फाइनेंशियल ईयर है आपका स्टार्ट हो जाता है और जो भी VERIFICATION आपका होता है वो आपका कब होगा, फिर अगले साल होगा, यानी कि अगले 31 मार्च को। जैसे कि मान लीजिए अभी आपकी जो वित्तीय वर्ष कौन सी है आपकी 31 मार्च 2022 को खत्म होने वाली है, तो अब आप क्या करेंगे कि 31 मार्च 2022 के बाद आप अपने स्टॉक का VERIFICATION करेंगे और 31 मार्च 2022 के बाद आप जो स्टॉक VERIFICATION करने वाले हैं उसमें इस पूरे साल के दौरान जो भी आपका आइटम है, जो भी यूनिट है, उसका जो रिकॉर्ड आप चेक करते हैं वो आपका कहीं पर खत्म हो जाता है कब, आपकी इसी 31 मार्च 2022 को। और उसके बाद आपका जो नया फाइनेंशियल स्टार्ट होगा वो कब होगा, आपका एक आपका 1 अप्रैल 2022 स्टार्ट होगा और आपका 31 मार्च 2023 तक चलेगा। यानी कि आपकी जो भी चीज़ आपकी रिकॉर्ड होती है, जो भी चीज़ आपकी वेरीफाई होती है वो आपकी पूरी एक साल की काउंट होती है और उस एक साल की चीज़ें काउंट होने के बाद आपका वह रिकॉर्ड आपका खत्म हो जाता है। जो भी आपका नया रिकॉर्ड बनता है वो आपका पूरा अगले साल का तैयार किया जाता है। तो ये सब चीज़ें आपकी होती हैं एनुअल या फिर पीरियोडिक स्टॉक VERIFICATION में। तो अब अगर आप जो एनुअल स्टॉक VERIFICATION है, जो पीरियोडिक स्टॉक VERIFICATION है, अगर आप वो करते हैं तो उसके एडवांटेज क्या है, यानी कि advantage of annual stock verification method, आपका जो वार्षिक स्टॉक सत्यापन उसके विधि के फायदे क्या हैं वो हम देखने वाले हैं। तो देखिएगा एनुअल स्टोर या फिर stock verification has the following advantage, यानी कि वार्षिक भंडार सत्यापन के निम्नलिखित लाभ हैं। लाभ कौन कौन से हैं देखिएगा। नंबर एक पे है इट इज सिंपल, यानी कि यह आसान है। अब मान लीजिए आप खुद से सोचिए, अगर आप डेली स्टॉक VERIFICATION करते हैं तो आपकी जो अदर आपकी दुकान की एक नीड होती है, आपके जो अदर कार्य होते हैं दुकान के, वो आप नहीं कर पाते हैं। तो अगर आप एनुअली या फिर वार्षिक अपने स्टॉक का वेरिफिकेशन करते हैं तो वहाँ पर आपको आसानी होती है अपनी दूसरी चीज़ों को मैनेज करने में। तो इसीलिए अब जो आपका ये मेथड है एनुअल Stock verification का, वो आपका आसान माना जाता है। इसके अलावा इट इज़ ए कन्वीनियंट, यानी कि यह सुविधाजनक है, and it is a satisfactory, आपका ये संतोषजनक है। अभी तक जितने भी आपके मेथड आए हैं Stock verification के, और जो लोगों ने पसंद किए हैं, जो सुविधाजनक माने हैं, वो कौन से आपके एनुअल Stock verification ही है। क्योंकि यहाँ पर जो एक सेटिस्फैक्शन मिलता है, जो आपका स्टोर कीपर होता है या फिर आपका जो स्टोर का मैनेजर होता है या फिर जो भी आपका डिपार्टमेंट होता है स्टोर का, उन्होंने जिस मेथड को अपना सेटिस्फैक्ट्री मेथड बताए हैं, जो एक सुविधाजनक मेथड बताए हैं अभी तक, वो कौन सी आपके एनुअल Stock verification आपका होने वाला है। उसके बाद देखिएगा नंबर चार पे है the valuation of balance sheet is easily done, यानी कि तुलन पत्र का जो बैलेंस शीट का जो मूल्यांकन है उसका सरलता से किया जा सकता है। तो देखिएगा आपके स्टॉक के अंदर जो भी आइटम रखा हुआ है, जो भी यूनिट आपकी रखी हुई है, और बैलेंस शीट के अंदर जितना आइटम आपका रिकॉर्ड है, जितने यूनिट आपकी रिकॉर्ड है, इन दोनों को मिलाने के लिए आपका जो मेथड सबसे एक आसान मेथड होता है वो कौन सा होता है, एनुअल Stock verification का होता है। अब ये मेथड आसान क्यों होता है, चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। हम मान लेते कि आपने जो वेरिफिकेशन का मेथड है अपने Stock verification का, अपने बैलेंस शीट को और आपका जो स्टॉक में आइटम है इन दोनों को मिलाने के लिए जो वेरिफिकेशन का मेथड आपने अपनाया हुआ है वो आपका एनुअल Stock verification का मेथड नहीं है, आपने किसी और मेथड को यहाँ पर अपनाया हुआ है। जैसे कि हम मान लेते हैं कि आपकी जो शॉप है एक छोटे लेवल की शॉप है और उसमें आप क्या करते हैं, अपना जो एक वीकली आपका जो वेरिफिकेशन है यानी कि सप्ताह में एक बार आप अपने स्टॉक का वेरिफिकेशन करते हैं। तो वहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि जब आपने पहली बार अपना Stock verification किया तो वहाँ पर आपकी स्टॉक के अंदर कितना आइटम है, बुक्स के हम मान लेते हैं, तो आपके स्टॉक के अंदर 10 बुक्स आपके रखी हुई हैं और आपने 10 बुक किसमें रिकॉर्ड कर दी, अपनी बैलेंस शीट में रिकॉर्ड कर दी, तो यानी कि अभी आपका मेंटेन है। तो इस वीक के दौरान आपने क्या किया कि जब आपका वीक खत्म हो जाता है तो 10 में से आपने कितनी बुक्स बेच दी, आपने 2 बुक्स अपनी बेच दी। तो अब यहाँ पर आपके स्टॉक में आइटम कितना बचा, 2 बुक्स बेचने के बाद वो आपके 8 बच गई। लेकिन आपसे गलती हो गई वेरिफिकेशन में। आपने क्या किया कि आपकी जो आपकी रिकॉर्ड है, जो आपकी बैलेंस शीट है, उसमें आपने स्टार्टिंग में कितनी अपनी ऐड की थी बुक्स, 10 बुक्स ऐड की थी। अब पूरे वीक के दौरान आपकी 2 बुक्स जो है वो आपकी सेल हुई है, बिकी है। तो बुक बचने के बाद आपके जो है स्टोर में कितनी बुक्स बची, 8, लेकिन आपसे रिकॉर्ड कितनी हो गई, 7 आपकी रिकॉर्ड हो गई। तो अब आपका जो डाटा है बैलेंस शीट का वो आपका गलत हो गया। अब जब आप दूसरी बार अपना जो वीकली वेरिफिकेशन करते हैं तो वहां पर आप कितने काउंट करेंगे बुक्स से, 7 ही काउंट करेंगे, क्योंकि आपको नहीं पता कि पहले वीक में आपकी 2 बुक्स जो आपके सेल हुई थी, लेकिन आपने गलती से 8 की जगह 7 बुक्स जो वो रिकॉर्ड कर दी। तो आप जब अगली बार अपना वीकली वेरिफिकेशन करेंगे तो किसके हिसाब से करेंगे, अपने 7 बुक्स के हिसाब से करेंगे। तो वहां पर उसके बाद जो भी आप वीकली वेरिफिकेशन करने वाले हैं वो आपका गलत होने वाला है। किसकी वजह से आपका जो वीकली वेरिफिकेशन है वो आपका गलत हो गया, आपकी एक गलती की वजह से, अपनी एक बुक्स की वजह से। तो यानी कि यहाँ से हम लोग ये देख सकते हैं कि अगर आप वीकली वेरिफिकेशन करते हैं या फिर आप मंथली वेरिफिकेशन करते हैं, तो वहां पर अगर एक बार आपका वेरिफिकेशन गलत हो जाता है और आपको पता नहीं चलता है तो आगे आने वाले टाइम में जो भी वेरिफिकेशन आप लोग करते हैं वो आपका गलत होते चला जाता है। तो यहाँ से जो एनुअल Stock verification है वो आपका एक आसान जो तरीका होता है, एक सुविधाजनक तरीका होता है, संतोषजनक तरीका होता है। क्यों होता है? क्योंकि आपको पता होता है कि आपने जो रिकॉर्ड रखा हुआ है वो आपको साल में एक बार चेक करेंगे और जब एक बार आप चेक करते हैं तो पूरे साल का जो डाटा है वो आप उठाते हैं, यानी कि पूरे साल का डाटा उठाने पर आपको ये जो एक गलती की गुंजाइश होती है वो आपकी नहीं बनती है। तो ये इसीलिए एक आसान तरीका माना जाता है आपका एनुअल Stock verification का अपनी स्टोर को वेरीफाई करने के लिए। इसके अलावा देखिएगा यहाँ पर एक और एडवांटेज क्या है अपने Stock verification का, एनुअल Stock verification का, वो है देखिएगा कि no extra staff is required, यानी कि कोई भी अतिरिक्त कर्मचारी की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन ये बात आप नोट कीजिएगा कि एनुअल Stock verification करते टाइम अगर आपको किसी भी अतिरिक्त स्टाफ की जरूरत नहीं है तो उस टाइम आपका जो स्टॉक है वो किस लेवल का होना चाहिए, एक छोटे लेवल का होना चाहिए। यानी कि पूरे साल के दौरान जब आप अपना रिकॉर्ड चेक करते हैं तो खुद से चेक कर सकें, वो कभी पॉसिबल होगा, वो तभी पॉसिबल होगा जब आपका जो स्टॉक है वो आपका छोटे लेवल का होना चाहिए। तो ये तो हमने पढ़ लिया कि आपका जो एनुअल Stock verification होता है उसके एडवांटेज क्या है, उसके लाभ क्या है। लेकिन आपको पता है कि अगर किसी भी चीज़ का आपका लाभ होता है तो उसकी हानि भी आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं disadvantage of annual stock verification method, यानी कि वार्षिक स्टॉक सत्यापन विधि के नुकसान क्या क्या हैं वो देखिएगा। सबसे पहले देखिए the method suffers from the following disadvantage, इस विधि के निम्नलिखित नुकसान है, कौन कौन से नुकसान है देखिएगा। नंबर एक है it has to be spread over to a number of days if the store house is of a medium और ए लार्ज साइज, यानी कि अगर आपका जो स्टोर हाउस है, आपका जो गोदाम है या फिर आपका जो स्टॉक है अगर मध्यम लेवल का है, अगर मीडियम लेवल का है या फिर बड़े आकार का है, आपका लार्ज साइज का है, तो वहाँ पर आपका जो वेरिफिकेशन चलता है वो आपका कई दिनों तक चलने वाला होता है। क्योंकि अगर आपको पता है कि आपका स्टोर मीडियम का आकार का है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगर छोटे आकार का है तो आप खुद से भी कर सकते हैं, कोई अतिरिक्त स्टाफ की जरूरत आपको नहीं होने वाली है। कब? जब छोटा आपका स्टोर हाउस हो। लेकिन अगर आपका स्टोर हाउस मीडियम है या फिर लार्ज है तो वहाँ पर आपका जो भी लेन देन होता है आपके स्टोर में, हाउस में पूरे साल के दौरान, वहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर आपका जो लेन देन है आपका ज़्यादा है, अगर आपका स्टोर बड़ा है तो वहाँ पर आपका जो वेरिफिकेशन होगा वह बहुत ज़्यादा दिनों चलता है एनुअल Stock verification में। तो इसीलिए एक नुकसान भी इस चीज़ का आपको देखने को मिलता है। उसके बाद देखिएगा नंबर दो पे extra staff is required to conduct and complete the verification, यानी कि सत्यापन पूरा करने के लिए अतिरिक्त स्टाफ की आवश्यकता होती है। अब आप लोग ये कहेंगे कि जब आपने इस मेथड के एडवांटेज आपको बताए थे, लाभ बताए थे, तो वहाँ पर आपने ये कहा था कि यहाँ पर किसी भी एक्स्ट्रा स्टाफ की जरूरत आपको नहीं होती है। लेकिन मैंने एक चीज़ आपको और बताई थी कि आपको जो एक्स्ट्रा स्टाफ है इस मेथड में कब जरूरत नहीं होगी, जब आपका जो स्टॉक है वो कब आपका छोटे लेवल का होता है, वहाँ पर आपको कोई भी एक्स्ट्रा स्टाफ की जरूरत आपको नहीं होती है। क्योंकि मान लीजिए अगर आपकी किराने की दुकान है और एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि आप पूरे एक साल में अपना जो स्टॉक है उसका वेरिफिकेशन करते हैं, तो अगर आप वेरिफिकेशन करने के लिए किसी टीम को यहाँ पर बुलाते हैं तो वो टीम आपको जो पूरे साल का मुनाफा होता है उसमें से तीन चार महीने का या फिर पाँच छः महीने का जो आपका एक लाभ होता है वो आपकी फीस के रूप में आपका ले लेती है। तो वहाँ पर आपको फ़ायदा क्या, तो इसीलिए आपका अगर छोटे लेवल का आपका स्टॉक है तो वहाँ पर आपका जो एनुअल Stock verification है काम दे सकता है। लेकिन अगर आपका स्टॉक मीडियम लेवल का है या फिर बहुत ही बड़े लार्ज लेवल का है तो वहाँ पर आपको जो एक्स्ट्रा स्टाफ उसकी रिक्वायर्ड होती है अपने वेरिफिकेशन को कंप्लीट करने के लिए पूरे एक साल का, यानी कि एनुअल Stock verification complete करने के लिए। उसके बाद देखिएगा the preparation of a financial account etcetera is usually delayed, यानी कि अंतिम लेखों को तैयार करने में सामान्यतः विलंब होता है, देरी होती है। क्योंकि आपको पता कि अगर एक साल का वेरिफिकेशन आप लोग करते हैं अपने स्टॉक का तो आपका एक दिन में कंप्लीट नहीं हो सकता, बहुत ही ज़्यादा दिनों तक चलता है। तो वहाँ से क्या होता है कि आपको जो फाइनेंशियल ईयर का जो रिकॉर्ड आपको बनाना होता है, जो अकाउंट आप बनाने वाले होते हैं, वहाँ पर आपको थोड़ी देरी हो सकती है, आप थोड़ा लेट हो सकते हो, क्योंकि एक दिन में वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं होता है। और वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद जब आपका अकाउंट तैयार हो जाता है तो आपका थोड़े टाइम में आपको देखने को मिलता है, वहाँ पर आपको थोड़ी देरी आपको देखने को मिलती है अपने वेरिफिकेशन को कंप्लीट करवाने के लिए। तो ये भी एक आपका डिसएडवांटेज हो जाता है इसका एनुअल वेरिफिकेशन मेथड का। तो देखिएगा जैसे कि मैंने आपको अभी अभी पहले बताया है कि for a small size this suits the most, but for a medium और large size it usually does not suit, यानी कि एक छोटे आकार के लिए यह सबसे अधिक उपयुक्त है, लेकिन एक मध्यम या फिर बड़े आकार के लिए यह आमतौर पर उपयुक्त नहीं है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर खुद से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर पूरे एक साल का रिकॉर्ड आप चेक करते हैं, अगर बड़े लेवल का आपका जो स्टॉक रहने वाला है तो आपको जो है एनुअल Stock verification मेथड अपनाना होगा। लेकिन अगर आपका बिल्कुल छोटे लेवल का आपका स्टॉक है, बिल्कुल छोटे लेवल का आपका जो दुकान या फिर गोदाम जो भंडार आपका रहने वाला है, वहां पर आप खुद से अपना जो एनुअल Stock verification वो कर सकते हैं अगर छोटे लेवल का है तो। उसके बाद देखिएगा जो वेरिफिकेशन हम करते हैं स्टॉक का, उसकी एक और टाइप आपकी होने वाली है, वो कौन सी टाइप है, कंटिन्यूस Stock verification मेथड, यानी कि निरंतर स्टॉक सत्यापन विधि क्या होती है वो देखिएगा। This is also known as a perpetual stock verification method, यानी कि इसे सतत स्टोर सत्यापन विधि के रूप में भी हम जानते हैं। अब ये क्या होती है बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, This is carried on continuously throughout the year for which a verification program is prepared at the beginning of the year. The verification is done according to the program so chalked out. यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको जो वेरिफिकेशन होता है, जो कंटिन्यूस वेरिफिकेशन मेथड होता है Stock verification का, इसमें क्या होता है कि यह लगातार वर्ष भर चलता रहता है, जिसके लिए वर्ष के आरंभ में सत्यापन कार्यक्रम आपका जो है वो तैयार किया जाता है। सत्यापन तैयार किए गए कार्यक्रम के अनुसार किया जाता है। अब इसको आसान भाषा में समझिए, आप मान लीजिए किसी भी साल की शुरुआत में जैसे कि हम आपके इसी साल की शुरुआत को मानकर चलते हैं तो वहाँ पर आप लोग क्या करते हैं कि 1 अप्रैल 2021 को जब आपका फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है तो 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 के बीच में अपने स्टॉक का जो वेरिफिकेशन आपको करना है वो आपको कब करना है वो आप कब डिसाइड कर लेते हैं। इस साल के स्टार्ट होने से पहले यानी कि 1 अप्रैल से पहले आप ये डिसाइड कर लेते हैं कि आपको पूरे साल के दौरान अपना जो स्टॉक VERIFICATION है आपको कब करना है वो आप पहले डिसाइड कर लेते हैं। और पूरे साल के दौरान जो भी आपका VERIFICATION होता है स्टॉक का वो किसके हिसाब से होता है, जो आपने पहले डिसाइड किया था उसी के हिसाब से होता है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए हम मान लेते हैं कि आपने अपना जो पूरे साल के दौरान अपना स्टॉक VERIFICATION का मेथड आपने अपनाया है, जो स्ट्रेटजी आपने बनाई है वो इस प्रकार से बनाई है कि आप जो स्टॉक VERIFICATION करने वाले हैं पूरे साल के दौरान वो आप हर 3 महीने के बाद करने वाले हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर 1 अप्रैल 2021 से यहाँ पर आप अपना जो VERIFICATION मेथड अप्लाई करने वाले हैं तो पूरा अप्रैल, उसके बाद मई और जून यानी कि जुलाई में आप अपना जो VERIFICATION है वो करने वाले हैं। तो कहने का मतलब ये होता है कि अगर आपने साल में ये डिसाइड किया कि हर 3 महीने बाद अपने स्टॉक का VERIFICATION करेंगे तो पूरे साल में कितनी बार अपना स्टॉक VERIFICATION करेंगे आप लोग, टोटल 4 बार अपना स्टॉक VERIFICATION आप लोग करने वाले हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपका जो कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION होता है उसमें आप पूरे साल के दौरान अपना VERIFICATION करते हैं और वो VERIFICATION आप कब करते हैं, जो मेथड आपने अपनाया था, जो स्ट्रेटजी आपने बनाई थी पूरे साल की शुरुआत होने से पहले, वही पूरे साल आप अप्लाई करते हैं। तो ये होता है आपका कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION। तो देखिएगा कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION में the program is so prepared that at least once in a year every item is verified. Care is taken to check other items, particularly those which are valuable or fast moving, twice or thrice or even 4-5 times a year. The program so prepared is kept strictly confidential and here it is also necessary that store records are kept in detail and are complete and up to date. The failure of the record in this respect is bound to fail the verification program. यानी कि आपका जो कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION है वो क्या तैयार करता है, क्या बताता है, देखिएगा। कार्यक्रम इतना तैयार है कि कम से कम एक बार वर्ष में हर आइटम आपका सत्यापित किया जाता है। अन्य वस्तुओं के जांच के लिए सावधानी बरती जाती है, विशेष रूप से वे जो मूल्यवान या फिर तेज गतिशील हैं। 2 बार या फिर 3 बार या फिर साल में 4 से 5 बार भी आपका जो VERIFICATION का मेथड है कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION का आप यूज में किया जा सकता है। इस प्रकार तैयार किया गया कार्यक्रम पूरी तरह से गोपनीय रखा जाता है। इस संबंध में अभिलेखों की विफलता से सत्यापन कार्यक्रम विफल होना अवश्यंभावी है। अब ये क्या कहना चाहते हैं, बिल्कुल आसान भाषा में समझिए।
अब यहाँ पे देखिएगा आपका जो एनुअल Stock verification होता है उसमें क्या होता है कि आप साल के लास्ट में यानी कि साल में केवल एक बार ही अपना जो वेरिफिकेशन स्टोर का वो आप लोग करते हैं। लेकिन कंटिन्यू Stock verification में क्या होता है कि साल में कम से कम एक बार आपको जो वेरिफिकेशन है वो तो आपको करना ही होता है, लेकिन उसके बाद आप जितना चाहें साल में दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, यानी कि जितनी बार भी चाहें आप अपना जो कंटिन्यू स्टोर वेरिफिकेशन है वो आप लोग कर सकते हैं। अब इसमें देखिएगा यहाँ पर सबसे बड़ा फायदा आपको ये होता है कि आप जो कंटिन्यू Stock verification करते हैं उसमें आपको ये चीज़ पता चलती रहती है कि आपकी कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपकी तेज़ गतिशील है, कौन सी ऐसी है जो आपकी मूल्यवान है। यानी कि आपको ये पता होता है कि आपका फिलहाल में जो स्टॉक से आइटम आपका बिक रहा है वो कौन सा ऐसा है जो आपकी मार्केट में डिमांड के हिसाब से आपका वैल्यूएबल है, आपकी स्टॉक में अभी आपका अवेलेबल है और कितना आपका ज़्यादा जा रहा है और कितना आपको अभी ज़रूरत है अपने स्टॉक में उसको लाने की या फिर उसको बाहर निकालने की। तो इस हिसाब से आपका ये पता चलता रहता है कि कंटिन्यू Stock verification के दौरान कि आपकी स्टोर में जो आइटम है वो आपका कितना बाहर जा रहा है, कितना आपका अंदर आने वाला है। अगली बार जो वेरिफिकेशन आप लोग करने वाले हैं उस वेरिफिकेशन में आपको कितना ऐड करना होगा अपना आइटम, कितना उसको निकालना होगा, किस आइटम में आपको जरूरत है, कितना आपको प्रॉफिट हुआ है, कितना आपको लॉस हुआ है। तो ये पूरे साल के दौरान आपको पता चलता रहता है, जिससे आपको एक उम्मीद बनती रहती है अपने प्रॉफिट के, अपने लॉस को मैनेज करने की। तो इससे क्या होता है कि एनुअल Stock verification केवल आपको एक बार इन चीज़ों को देखना होता है, लेकिन कंटिन्यूस में आप उन चीज़ों को साल में जितने बार चाहें उनको आप लोग देख सकते हैं, उनको मैनेज कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी विफलता आपकी होती है, जो मैंने आपको पहले बताई थी कि अगर मान लीजिए गलती से आपका एक बार अपना रिकॉर्ड जो है वो आपका गलत हो जाता है, आपकी गलत चीज़ें ऐड हो जाती हैं, तो वहाँ पर आपका जो आने वाला वेरिफिकेशन है और अगर आपको पिछले वेरिफिकेशन में आपको जो गलती हुई वो पता नहीं चलती है, तो आने वाला जितना भी आपका रिकॉर्ड होने वाला है पूरे साल के दौरान वो आपका गलत हो जाता है, खराब हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले एग्जाम्पल दिया था कि अगर मान लीजिए आपके दुकान में दस बुक्स हैं, आपकी दो बुक्स बिक जाती हैं, आप लोग क्या करते हैं कि अपना एक महीने के दौरान वेरिफिकेशन करते हैं और उस एक महीने के दौरान दस में से आपके दो बुक्स आपकी बिक गई हैं, सेल हो गई हैं। आपके कितने बुक्स बची दुकान में? आठ बुक्स बच गई। लेकिन गलती से आपका रिकॉर्ड कितना चढ़ जाता है आपके अकाउंट में? आपका सात रिकॉर्ड चढ़ जाता है। आपकी दुकान में जो बुक्स अवेलेबल है वो आपके आठ है, लेकिन रिकॉर्ड में आपके सात आपके चढ़ जाती हैं। तो इससे क्या होगा कि आने वाले जितनी भी बार अपना जो स्टॉक का वेरिफिकेशन आप लोग करने वाले हैं, जो रिकॉर्ड आप लोग अपना ऐड करने वाले हैं, उसमें किसके हिसाब से करेंगे अगर आपको पता नहीं है तो आप सात के हिसाब से करने वाले हैं। तो इससे क्या होता है कि अगर एक बार आपके वेरिफिकेशन में गलती हो जाती है Stock verification में, तो आने वाले टाइम में जितना भी आपका रिकॉर्ड बनने वाला है वो आपका गलत हो जाता है। तो इससे एक यही आपकी सबसे बड़ी इसमें जो कमी रहने वाली है कंटिन्यू Stock verification की, वो आपकी यही होती है कि एक बार रिकॉर्ड खराब होने पर अगर उसका पता आपको नहीं चलता है तो आपका सारा रिकॉर्ड आने वाला खराब हो जाता है।
तो देखिए ये हमने कुछ पढ़ा था आपका कंटिन्यूस Stock verification के बारे में। अब हम डिस्कस करने वाले हैं इसके एडवांटेज क्या हैं, यानी कि advantage of continuous stock verification method, निरंतर स्टॉक सत्यापन विधि के फायदे क्या कुछ हैं वो देखिएगा। The followings are the merits या फिर एडवांटेज ऑफ दिस मेथड, यानी कि इस पद्धति के गुण या लाभ निम्नलिखित हैं। नंबर एक पे क्या है देखिएगा कि no closure of the operation of the store house is required, यानी कि गोदाम के संचालन को बंद करने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए क्या होता है कि आपका जो एनुअल Stock verification मेथड होता है उसमें आप लोग क्या करते हैं कि साल के अंत में अपना पूरे रिकॉर्ड आप चेक करते हैं, और वहाँ पर क्या होता है कि आपके पूरे साल के दौरान जो चीज़ें आपने खरीदी हैं, जो चीज़ आपने बेची है, जितना प्रॉफिट आपने कमाया है या फिर आपका लॉस हुआ है, इसके बाद आपका आइटम कितना बचा स्टॉक में, ये सब चीज़ों का जो रिकॉर्ड आपका कब खत्म हो जाता है, उसी फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने पर आपका खत्म हो जाता है। अगले साल आपका जो भी रिकॉर्ड बनता है वो आपका अगले साल का, अगले फाइनेंशियल ईयर का, अगले वित्तीय वर्ष का बनता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि आप पूरे साल के दौरान जितने भी आप यहाँ पर मेथड अपनाने वाले हैं, जो स्ट्रेटजी आप अपनाने वाले हैं कि आपको कब वेरिफिकेशन करना है, उसमें आपको अपना जो वेरिफिकेशन का मेथड है, जो आपका रिकॉर्ड है, वो आपको खत्म करने की जरूरत आपको नहीं होती है। ये सबसे बड़ा एक इसका फायदा होता है। उसके बाद देखिएगा no extra staff is required to conduct and complete the stock verification, यानी कि स्टॉक सत्यापन का संचालन और उसे पूरा करने के लिए कोई अतिरिक्त स्टाफ की आवश्यकता नहीं होती है। कहने का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए आपको यह लगता है कि आप अपना Stock verification खुद से कर सकते हैं और पूरे महीने का तो आप लोग मैनेज नहीं कर सकते, लेकिन एक वीक में जो आप Stock verification है खुद से कर सकते हैं और वहां पर एक वीक में Stock verification करने के लिए आपको किसी भी अतिरिक्त स्टाफ की जरूरत आपको नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर आप खुद से अपने हिसाब से अपना जो वेरिफिकेशन है आपको कब करना है, किस प्रकार से करना है, वो अपना खुद से कर सकते हैं, किसी भी आपको एक्स्ट्रा स्टाफ की जरूरत इसमें नहीं होने वाली है। उसके बाद नंबर तीन पे देखिएगा, Discrepancies are promptly detected and the necessary corrective measure taken, यानी कि विसंगतियों का त्वरित पता लगाया गया है और आवश्यक सुधारात्मक उपयोग लिए जाते हैं। यानी कि अगर आप अपना जो वेरिफिकेशन का मेथड है जब आप अपने हिसाब से करते हैं, अपने वीकली करते हैं, अपने महीने में करते हैं, तीन महीने में करते हैं, छः महीने में करते हैं, तो वहाँ पर आपको क्या रहता है कि आपके स्टॉक में कितना सामान आया है, कितना सामान गया है। अगर मान लीजिए किसी चीज़ की डिमांड हो जाती है मार्केट में, तो उसके हिसाब से आपको अपनी दुकान में सामान कौन सा कम करना है, कौन सा ज़्यादा करना है, या फिर आपके स्टॉक में कुछ गलती हुई है, कुछ ऐसी डैमेज ऐसी चीज़ है जिनका आपको पता लग जाता है, तो आप उसको अपने रिकॉर्ड के हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन एनुअल Stock verification में आपको ये सब चीज़ें कब पता चलेंगी, पूरे साल के लास्ट में पता चलेंगी। तो इससे आपका ये लाभ हो जाता है कि यहाँ पर टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिलती रहती है अपने स्टॉक की कमी की, अपने स्टॉक की आपकी जो भी वीकनेस रहने वाली है या फिर आपको जो सुधार करने हैं उन सब के बारे में आपको यहाँ पर अपडेट मिलती रहती है कंटिन्यू Stock verification में। इसके बाद देखिएगा नंबर चार पे है permanent staff is entrusted the job to carry out the verification work throughout the year, यानी कि स्थायी कर्मचारीगण को वर्ष भर सत्यापन कार्य करने का जो कार्य है वो आपका सौंपा गया है। कहने का मतलब ये है कि देखिए, वैसे तो अगर आपको लगता है कि आपको स्टॉक के लिए आपको खुद से वेरिफिकेशन आप लोग कर सकते हैं, किसी एक्स्ट्रा स्टाफ की जरूरत आपको नहीं है तो आप लोग कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा आप इंटरेस्टेड नहीं है अपने Stock verification करने के लिए, आप जो कर नहीं सकते या फिर करना नहीं चाहते, तो वहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, अपने स्टोर के लिए वेरिफिकेशन के लिए अपने एक्स्ट्रा स्टाफ को आप रख सकते हैं। और किस स्टाफ की ड्यूटी कहाँ पर होनी चाहिए, यानी कि किस स्टाफ को आइटम चेक करना है, यूनिट चेक करनी है, स्टोरेज चेक करना है, अकाउंट देखना है, रिकॉर्ड देखना है, तो आप स्टाफ मैनेज कर सकते हैं अपने पूरे साल के दौरान जो भी आपको यहाँ पर अपनाना है अपने वेरिफिकेशन का मेथड, उस मेथड के दौरान। लेकिन एनुअल Stock verification में क्या होता है कि आप लास्ट में जब अपना वेरिफिकेशन करते हैं तो वहां पर आप इतना बड़े पूरे साल का जो वेरिफिकेशन है, इतना बड़ा वेरिफिकेशन करने के लिए किसी टीम को आपको अपॉइंट करना होता है जो कि आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट करता है। तो इसमें आपको यह फायदा होता है कि आप स्टाफ को यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं, लेकिन एनुअल में आपको पूरी टीम को बनाना होता है पूरी साल का आपका रिकॉर्ड चेक करने के लिए। तो ये आपका फायदा होता है एक कंटिन्यू Stock verification का। तो देखिएगा आपका जो कंटिन्यू Stock verification method है, this method can be effectively and advantageously used by large scale store house. For a small store house this method is costlier, however a medium size store house may also use this with advantage. कहने का मतलब ये है कि आपका जो कंटिन्यू Stock verification method है, इस विधि का व्यापक और लाभप्रद उपयोग जो बड़े स्तर के भंडार गृह हैं उनमें किया जा सकता है। छोटे गोदाम के लिए यह तरीका महंगा होता है, फिर भी एक मध्यम आकार के भंडार गृह भी इसका लाभ उठाकर इसका उपयोग कर सकते हैं। यानी कि आपका जो कंटिन्यू Stock verification का मेथड है वो सबसे बेस्ट किसके लिए माना जाता है, वो लार्ज स्केल स्टोर हाउस के लिए माना जाता है, यानी कि जो बड़े स्तर के आपके भंडार गृह हैं उनके लिए माना जाता है। अब हम एग्जाम्पल के लिए फॉर एग्जाम्पल आपका जो मॉल है उसको हम उदाहरण लेकर आपको चलते हैं। आपने मॉल सभी ने देखा होगा, मॉल कितना बड़ा होता है। अब सोचिएगा कि अगर हमें मॉल का जितना आपका रिकॉर्ड है अगर हम एनुअली करते हैं, यानी कि साल के लास्ट में उसका रिकॉर्ड चेक करते हैं, तो क्या वो पॉसिबल है? बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है इतने बड़े स्तर के भंडार गृह का आपका लास्ट में एनुअल Stock verification करना। तो इसीलिए देखिएगा जो लार्ज स्केल आपके स्टोर हाउस हैं, जो बड़े स्तर के भंडार गृह हैं, उनका वेरिफिकेशन करने के लिए सबसे बेस्ट मेथड आपका अपनाया जाता है कौन सा है, कंटिन्यू Stock verification आपका माना जाता है। इसके अलावा आपके जो छोटे स्तर के यहाँ पर गोदाम होते हैं उनके लिए तरीका महंगा होता है। क्यों महंगा होता है? देखिए, अगर वीक में आप लोग करते हैं, आप मंथ में आप लोग करते हैं, तो आपका पूरा टाइम किसमें चला जाता है, आधा टाइम किसमें चला जाता है, वेरिफिकेशन में चला जाता है। इसके अलावा अगर आप खुद से वेरिफिकेशन नहीं करते हैं, किसी टीम को बुलाते हैं एक महीने में एक वीक में वेरिफिकेशन करने के लिए, तो वहाँ पर टीम का खर्चा हो जाता है। तो इसीलिए जो छोटे स्तर के आपके गोदाम हैं उनके लिए तरीका महंगा होता है। इसके अलावा आपके जो मीडियम स्तर के आपके जो स्टोरेज हैं, जो आपके मध्यम स्तर के मध्यम आकार के जो भंडारा गृह हैं, उनका यहाँ पर थोड़ा मोटा फायदा इस चीज़ का आपको देखने को मिल सकता है कंटिन्यू Stock verification का।
इसके अलावा देखिएगा, जैसे कि पहले हमने आपको बताया था कि in continuous stock verification the staff is permanent and in fact under this method there is no appointment of the verified team, but in annual method the staff is usually appointed. अब कौन कौन से अपॉइंट किए जाते हैं देखिएगा, three person, one from technical staff, another from the account और audit staff and the third one from the store staff are appointed as a team of verifier. यानी कि सतत भंडारों का सत्यापन करने में स्टाफ स्थायी होता है और वास्तव में इस पद्धति के अंतर्गत सत्यापन करने वाली टीम की नियुक्ति नहीं की जाती है। लेकिन वार्षिक पद्धति में कर्मचारी आमतौर पर नियुक्त किया जाता है, तीन व्यक्ति नियुक्त किए जाते हैं। कौन कौन से हैं? एक तकनीकी स्टाफ से, एक आपका लेखा या फिर लेखा परीक्षा स्टाफ से, और तीसरा आपका सत्याकारियों के, यानी कि आपका जो वेरीफायर होता है उस टीम से एक दल के रूप में तीन व्यक्ति आपके नियुक्त किए जाते हैं। तो जो सबसे बड़ा फायदा होता है, जैसे हमने आपको बताया कि आपका जो कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION का सबसे बड़ा एक आपका फायदा है वो कौन सा है कि यहाँ पर आपको टीम को अपॉइंट नहीं करना होता है। आप पूरे साल के दौरान कितने बार VERIFICATION करेंगे, जैसे कि चार बार VERIFICATION करने वाले हैं, तो वहाँ पर आपको जो परमानेंट स्टाफ है उसको आप सौंप देते हैं अपना कार्य कि आपको इस स्टाफ की ड्यूटी ये है, इस स्टाफ को अपना अकाउंट देखना है, इसको यहाँ पर आइटम देखना है, यूनिट देखनी है, रिकॉर्ड देखना है, अपना स्टोर देखना है। तो वहाँ पर आप स्टाफ को नियुक्त कर देते हैं और आपको पूरे साल भर किसी भी अदर टीम की जरूरत आपको नहीं होती है अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए। इसके अलावा अगर आपका जो स्टोर है बड़ा है और आप वेरीफाई करना चाहते हैं साल के लास्ट में एनुअल स्टॉक VERIFICATION में, तो वहां पर आपको टीम की नियुक्ति करनी होती है और उस टीम में आपको तीन व्यक्ति जो है वेरीफाई टीम की तरफ से भेजे जाते हैं। कौन कौन से? एक आपका तकनीकी स्टाफ से, दूसरा आपका लेखा या फिर आपका जो अकाउंट का स्टाफ होता है देखने वाला वो स्टाफ आपका, और तीसरा आपका जो टीम वेरीफायर होता है, जो आपकी टीम पूरी चीज़ को वेरीफाई करता है, आपने जो टीम वेरीफाई की है और उसको वेरीफाई करने वाला जो होता है वो तीन व्यक्ति आपके यहाँ पर एनुअल स्टॉक VERIFICATION आपके अप्लाई किए जाते हैं। तो सबसे बड़ा फायदा आपका किसका होता है कंटिन्यूस स्टॉक VERIFICATION का, कि आपको कोई टीम यहाँ पर मैनेज नहीं करनी होती। एनुअल स्टॉक VERIFICATION में आपको टीम बुलानी पड़ती है अपने पूरे VERIFICATION को कंप्लीट करने के लिए, पूरे एक साल के VERIFICATION को। उसके बाद देखिएगा जो सबसे लास्ट का और जो आपका बहुत ही कम पॉपुलर माना जाता है, जो भी आपने कभी सुना भी नहीं होगा, वो मेथड कौन सा है आपका ब्लाइंड स्टॉक VERIFICATION का, जिसको हम आपका अंधा स्टॉक सत्यापन कह सकते हैं। वो देखिए क्या होता है। नंबर एक पे देखिए, Stock verifiers are given the location but not details about code number, description and stock record balance in order to ensure a fair verification of a stocks. यानी कि इस सत्यापन में, कौन से सत्यापन में, ब्लाइंड स्टॉक VERIFICATION में जो आपका स्टॉक VERIFICATION का एक मेथड होता है, इस मेथड में स्टॉक सत्यापन को स्थान दिया गया है, लेकिन स्टॉक का उचित सत्यापन सुनिश्चित करने के लिए कोड संख्या, विवरण और स्टॉक रिकॉर्ड शेषों का विवरण नहीं दिया गया है।
तो देखिएगा क्या होता है कि ब्लाइंड स्टोर वेरिफिकेशन में आपको किसी भी चीज़ की एक कंप्लीट जानकारी, पूर्ण जानकारी देखने को नहीं मिलती है। जैसे कि किसी चीज़ का कोड नंबर यानी कि कोड संख्या, कोड नंबर क्या होता है, किस प्रकार से हम किस चीज़ को कोड देते हैं, वो कल की क्लास में मैंने आपको बताया था। तो कोड नंबर वगैरह की जानकारी, डिस्क्रिप्शन यानी कि विवरण की जानकारी और आपके स्टॉक रिकॉर्ड की जानकारी यानी कि स्टॉक रिकॉर्ड जो होता है, इनमें से किसी भी चीज़ की एक पूर्ण जानकारी, अच्छे तरीके से जानकारी कंप्लीट आपको देखने को नहीं मिलती है ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन में। यानी आपको जो वेरिफिकेशन करना है उस चीज़ का कोड क्या है, उसका विवरण क्या है, यानी कि चीज़ आपकी कब आई थी, कब से आपके स्टॉक में रखी हुई है, इसकी जो परचेस है, जो सेल है वो कितनी हुई है, इसके ऊपर प्रॉफिट कितना हुआ है, लॉस कितना हुआ है, फिलहाल दुकान में कितना है आपका जो आइटम वो रखा हुआ है, यानी कि जो एक पूरा रिकॉर्ड है, जो पूरा विवरण है, जो कोड नंबर किसी भी चीज़ का आपका ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन देखने को आपको नहीं मिलता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि अंधाधुंध वेरिफिकेशन इसमें आपको देखने को मिलता है। उसके बाद है complete the verification and only then reconcile with the stock records, यानी कि सत्यापन पूरा करें और उसके बाद स्टॉक रिकॉर्ड के साथ सामंजस्य करें। क्योंकि आपको पता है कि ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन में जैसे मैंने आपको अभी अभी बताया कि कोई भी चीज़ आपकी पूर्ण तरीके से प्रोवाइड नहीं होती है, और अगर आपके पास पूरा रिकॉर्ड नहीं है तो आपका जो एनालिसिस है, जो वेरिफिकेशन है वो आपका गलत हो सकता है। और वेरिफिकेशन के बाद अगर आपका वेरिफिकेशन गलत हो जाता है, आपका रिकॉर्ड गलत हो जाता है, तो आपके पास जो रिकॉर्ड है और जो आइटम आपका स्टोर में रखा हुआ है उसके साथ आपको सामंजस्य करना होता है, आपको एडजस्ट करना होता है, क्योंकि अधूरी जानकारी के साथ आपको जो वेरिफिकेशन गलत होने के चांस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। उसके बाद देखिएगा, जैसे कि हमने पहले आपको बताया था कि ये वाला जो मेथड है ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन का, it is not very popular, यानी कि यह बहुत ज़्यादा लोकप्रिय नहीं है। And it virtually serve no purpose when the operation of store has to be well planned, यानी कि ये वाला जो आपका मेथड है ना ही तो ज़्यादा आपका लोकप्रिय है और यह वास्तव में कोई उद्देश्य सेवा नहीं करता है जब दुकानों के संचालन अच्छी तरह से योजनाबद्ध होनी चाहिए। यानी कि आपका जो ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन है, अगर आप डिपेंड होते हैं इस वेरिफिकेशन से तो ना ही तो आपको दुकान को प्रॉफिट देखने को मिलता है, यानी कि इस मेथड का, ब्लाइंड स्टॉक वेरिफिकेशन मेथड का कोई भी आपका उद्देश्य यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। तो इसीलिए आपका कोई भी जो है इसका यूज नहीं करता है, ना ही आपका ज़्यादा लोकप्रिय होने वाला है। तो देखिएगा, ये थी हमारी आज की क्लास, क्लास नंबर सात, जिसमें हमने आपका Stock verification of store का जो टॉपिक है बिल्कुल डिटेल में हमने डिस्कस किया है। तो उम्मीद करते हैं कि क्लास आपको जरूर से जरूर पसंद आई होगी। अगर आप अभी बैच ज्वाइन करते हैं तो पीछे की जितनी भी क्लासेस आपकी हुई हैं, जितने भी आपके नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, केवल और केवल आपकी सिक्सटी नाइन जो सीट है, उनहत्तर सीट बैच की आपकी खाली है। उसके बाद आपको कोई भी न्यू एडमिशन स्टेट के बैच में नहीं होने वाला है। तो अगर आप बैच ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं तो आपको जो बैच की फीस है ट्रिपल नाइन रुपीज़ नौ सौ नौ रुपये होने वाली है। और आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना होगा eight nine three zero six three eight five two six, नवासी तीन सौ छः अड़तीस पाँच सौ छब्बीस। अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं। तो ये थी आपके कुछ बैच की इन्फॉर्मेशन और आपकी आज की क्लास जो कि हमने आपकी डिस्कस की है। तो क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हैप्पी इंडिपेंडेंस डे अगेन, जुड़े रहिएगा। Thanks for watching के सपोर्टिंग। जय हिंद।